नमस्कार दोस्तों, हमारे इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं तो कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर लिखें। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। जीवन में कई बातें ऐसी होती हैं जिन्हें हम अपने करीबियों से शेयर करते हैं। इससे हम मानसिक और शारीरिक रूप से सेहतमंद रहते हैं, लेकिन Chanakya niti के अनुसार जीवन की ऐसी कई बातें हैं जिन्हें किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। Acharya Chanakya कहते हैं कि समाज में गरीब व्यक्ति को धन की मदद आसानी से प्राप्त नहीं हो पाती है, इसलिए हमें कभी भी धन की हानि से जुड़ी बातें किसी से जाहिर नहीं करनी चाहिए। यदि आपको धन की हानि हुई है तो इसे गुप्त रखना ही सही होता है। आर्थिक हानि होने पर आपकी मदद कोई नहीं करेगा। अतः इस बात को सदैव राज ही रखना चाहिए। हमें कभी भी दुख की बातें किसी पर जाहिर नहीं करनी चाहिए। यदि हम मन का संताप दूसरों पर जाहिर करेंगे तो हो सकता है कि लोग आपकी भावनाओं को नहीं समझे और आपका मजाक बना दे, क्योंकि समाज में ऐसे लोगों की संख्या काफी है जो दूसरों के दुखों का मजा लेते हैं। यदि दुख के घड़ी में ऐसा होता है तो आपका दुख और बढ़ जाएगा। चाणक्य की दूसरी गुप्त रखने योग्य बात यह बताई है कि हमें कभी भी दुख की बातें किसी पर जाहिर नहीं करनी चाहिए। यदि हम मन का संताप दूसरों पर जाहिर करेंगे तो हो सकता है कि लोग आपकी भावनाओं को नहीं समझे और आपका मजाक बना दे, क्योंकि समाज में ऐसे लोगों की संख्या काफी है जो दूसरों के दुखों का मजा लेते हैं। यदि दुख के घड़ी में ऐसा होता है तो आपका दुख और बढ़ जाएगा। चाणक्य तीसरी गुप्त रखने योग्य बातें पत्नी का चरित्र के विषय में बताते हैं। पुरुष को चाहिए कि वह अपनी पत्नी के अवगुण को किसी से न बांटे। पत्नी से जुड़ी सभी बातें गुप्त रखता ही उत्तम होता है। सज्जन पुरुष को घर परिवार के झगड़े, सुख दुख आदि बातें समाज में जाहिर नहीं करनी चाहिए। जो पुरुष घर की बातों को बाहर ले जाते हैं उन्हें भविष्य में भयंकर परिणाम झेलने पड़ सकते हैं। चाणक्य अपनी चौथी गुप्त रखने योग्य बात यह बताते हैं कि यदि जीवन में कभी भी किसी किसी नीच व्यक्ति ने आपका अपमान किया हो तो वह घटना भी किसी को नहीं बतानी चाहिए। यदि ऐसी घटनाओं की जानकारी अन्य लोगों तक पहुंचेगी तो आपका मजाक बनाया जा सकता है। इससे आपकी प्रतिष्ठा में कमी आएगी। Acharya Chanakya के अनुसार हर व्यक्ति को अपने कर्मों के हिसाब से सुख दुख भोगना पड़ता है। ये कर्म सिर्फ वर्तमान के नहीं बल्कि पिछले जन्म से भी तय होते हैं। लाख प्रयास के बाद आपके कर्म के आधार पर ही आपके अच्छे और बुरे का फैसला होता है।
Acharya Chanakya के इस श्लोक के अनुसार मां के पेट में ही ये निर्णय हो जाता है कि बच्चे के भाग्य में धन लाभ है या नहीं। बच्चा कहाँ तक पढ़ेगा, विद्या ग्रहण कर ली तो उसका कितना जीवन में सदुपयोग कर पाएगा, यह सभी बातें मां के गर्भ में तय हो जाती हैं। Acharya Chanakya के अनुसार जो व्यक्ति पहले से संपन्न है उसे और अधिक दान देने से हमें कोई पुण्य फल नहीं मिलेगा और न ही उस व्यक्ति को उस दान से कोई फर्क पड़ेगा। इसलिए Acharya Chanakya ने कहा है कि धनिक को दान करना व्यर्थ है। रोशनी की जरूरत अंधेरे में होती है। अंधकार को दूर करने के लिए दीपक जलाया जाता है। ऐसे में Acharya Chanakya ने कहा है कि दिन में सूर्य की पर्याप्त रोशनी होते हुए भी अगर कोई दीपक जलाता है तो इसे मूर्खता ही समझा जाएगा। दिन में दीपक जलाना व्यर्थ है। यदि किसी व्यक्ति ने भरपेट भोजन किया हुआ है तो उसे भोजन करना या भोजन करने का आग्रह करना व्यर्थ है। Chanakya niti के अनुसार जिस व्यक्ति का पेट भरा है उसके लिए छप्पन भोग भी किसी काम के नहीं। इसलिए Acharya Chanakya ने कहा है कि तृप्त व्यक्ति को भोजन कराना बेकार है। पैसा कमाने से ज्यादा मुश्किल काम होता है उसे जोड़कर रखना। Acharya Chanakya के अनुसार जो व्यक्ति अपने बुरे समय के लिए पैसा जोड़कर रखता है वो हमेशा सुखी रहता है। ऐसे व्यक्ति का कोई भी काम पैसों की वजह से नहीं रुकता है। कहा जाता है कि मेहनत से व्यक्ति कुछ भी हासिल कर सकता है। Chanakya niti भी यही कहती है। सफल होने के लिए मेहनती होना सबसे ज्यादा जरूरी होता है। Chanakya niti के अनुसार यदि आप किसी से झूठ बोलकर खुद कोई लाभ लेते हैं तो एक दिन आपका झूठ जरूर पकड़ा जाएगा और आप अपना मान सम्मान खो बैठेंगे। इसलिए भूलकर भी झूठ का सहारा लेकर किसी कार्य को नहीं करना चाहिए। कुछ लोगों की आदत होती है बुराई करना। हमेशा किसी न किसी की बुराई करते हो रहते हैं। ऐसे लोग किसी की खुशियां या तरक्की को देख नहीं पाते, इसलिए उनकी बुराई करके अपने मन को शांत करते हैं। उनकी इसी आदत की वजह से समाज भी कभी उन्हें सम्मान की नजर से नहीं देखता। Chanakya niti के अनुसार व्यक्ति को लालच से बचाना चाहिए। हमेशा मेहनत से धन कमाना चाहिए। कुछ लोग लालच में आकर अक्सर छल कपट करके धन कमाते हैं।
ऐसा धन किसी काम का नहीं होता है और न ही ये लंबे समय तक नहीं रुकता है। दोस्तों, aaj ki video आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट में हर हर महादेव जय लक्ष्मी माताजी जरूर लिखिए और आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।